Arms का size increase करने के लिए आप ये कुछ वर्कआउट अपने रूटीन में ऐड कर सकते हो आर्म्स डे के दिन। तो आज मैं ट्रेन कर रहा हूँ बाइसेप और ट्राइसेप ओबिदा के साथ। वर्कआउट स्टार्ट करने से पहले एक बार आर्म्स का साइज़ चेक कर लेंगे हम। मेरा आर्म्स का साइज़ है फिफ्टीन बिना पंप के। फिर ओबिदा का भी वर्कआउट से पहले आर्म्स का साइज़ चेक किया तो ओबिदा का आर्म्स का साइज़ है सेवनटीन इंच वर्कआउट से पहले। पहले वार्म अप लगाया खाली बार से। पहला दो सेट एकदम मॉडरेट किया, फिर लास्ट सेट में हमने हैवी लिया, उसमें फॉर्म थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ किया हमने। पहला दो सेट आप मॉडरेट वेट से ही करो, दस से बारह रेप निकालो, और लास्ट का जो सेट है फॉर्म बिगड़ भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, बस आठ से नौ रेप निकाल लो। उसके बाद हमने डम्बल कर्ल किया। डम्बल कर्ल का पहला दो सेट हमने मॉडरेट वेट से किया, दस से बारह रेप। लास्ट सेट है उसमें भी हमने ट्राई किया दस रेप निकालने का, थोड़ा फॉर्म मतलब चेंज हुआ लास्ट सेट में, तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि बाइसेप को हिट कर रहा था। लास्ट सेट में आप थोड़ा फॉर्म बिगड़ भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है बाइसेप ट्राइसेप में। फिर Preachers curl लगाया तीन सेट, पीचर भी हैवी लगाया। उसके बाद हैमर कर्ल किया। हैमर कर्ल के साथ हमने किया reverse curl. Reverse curl wrist के लिए, फोर आर्म्स के लिए अच्छा है। हैमर के साथ भी लगा सकते हो सुपर सेट, या फिर अलग अलग से भी लगा सकते हो। तो ये दोनों का भी तीन सेट तीन सेट लगाया। उसके बाद ट्राइसेप में आ गए हम। ट्राइसेप का पुश डाउन लगाया तीन सेट। पहला दो सेट मॉडरेट वेट था, लास्ट सेट हैवी था। उधर ने तो सब वेट लगा दिया, लेकिन मैंने थोड़ा कम करके ही मारा। ट्राइसेप मेरा उतना स्ट्रांग नहीं है। लास्ट जो सेट था उसमें सब वेट लगाने के बाद भी और टेन के जी सेट किया उविदा ने। ट्राइसेप में उविदा का बहुत ही ज़्यादा पावर है। फिर over head extension का तीन सेट किया मॉडरेट वेट से, पंद्रह से बीस रेप। ये Cable dips किया, उसके बाद हमने तीन सेट। Cable dips मैंने फर्स्ट टाइम किया, वैसे तो मैं नॉर्मली डिप्स करता हूँ। अगर आपके पास ये वाला बार नहीं है तो आप नॉर्मल डिप्स कर सकते हैं, सेम ही है, लेकिन Cable dips में थोड़ा ज़्यादा पकड़ता है ट्राइसेप में। तो हर वर्कआउट का हमने तीन ही सेट लगाया। पहला दो सेट मॉडरेट वेट से था, उसके बाद लास्ट सेट में हमने वेट बढ़ा के एकदम मसल में लोड डाला। वर्कआउट खत्म करने के बाद हमने आर्म्स का साइज चेक किया। मेरा आर्म्स का साइज आया है सिक्सटीन इंच, हुदा का आर्म्स का साइज आया है एटीन इंच, बहुत ही बड़ा बाइसेप है। फिर अफसर का भी चेक किया, अफसर का आया फोर्टीन इंच बाइसेप का साइज। फिर हमने थोड़ा फ्लेक्स किया, पोजिंग किया। वर्कआउट के बाद पोजिंग ज़रूरी है, मसल और ज़्यादा स्ट्रेच होता है, पोजिंग ज़रूर करना वर्कआउट के बाद। ये वर्कआउट ट्राई करके कमेंट में बताना कैसा लगा आपको, और आपके आर्म्स का साइज भी मेंशन कर देना। Thank you so much for watching.